लाइट पेन, अब बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन, मैंने बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन देखा। ये लाइट पेन में देखो किस किस में लाइट पेन क्या होता है और, और, और ये स्टाइलस क्या होता है, ये भी तो पेन ही है सर, देखो ये भी पेन ही है, ये भी पेन ही है सर, दोनों तो पेन पेन है। अब और भी और भी और भी, अभी रुको अभी रुको सर, ये भी तो पेन है। अब ये तीन पेन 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 में काफी ज्यादा कंफ्यूजन होता है और कंफ्यूजन खत्म करने के लिए हम है ना, हम तो कंफ्यूजन खत्म करेंगे, एक एक कंफ्यूजन खत्म करेंगे। अच्छा, कुछ बच्चों ने कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं बाकी सब्जेक्ट्स में भी। देखो एक दो को जवाब देने से बेहतर है कि जब बहुत सारे मिल जाएं तो एक साथ वीडियो बनाएंगे अलग से, ताकि वो मिक्स अपना हो जाए जो हम रेगुलर चल रहे हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा अच्छा, लाइट पेन बताइए सर, लाइट पेन क्या है? देखो भाई लाइट पेन क्या है, आपके सामने एक कंप्यूटर है, कंप्यूटर को आप टच स्क्रीन कर सकते हो सर? नहीं कर सकते हैं, हम तो कर सकते हैं मोबाइल में, लैपटॉप में भी नहीं होता, आधे में जो नए नए आए हैं उनमें तो होता है, लेकिन हम नहीं कर सकते। मगर अगर आपके पास ये लाइट पेन मैं दूं ना, तो आप किसी को भी कर सकते हो, टच स्क्रीन बना सकते हो अपने लैपटॉप को, अपने कंप्यूटर को। तो ये लाइट पेन की वजह से वो स्क्रीन जो टच स्क्रीन नहीं है वो स्क्रीन बन जाता है टच स्क्रीन। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। लाइट पेन की वजह से टच स्क्रीन जो नहीं है उसको बनाया जाता है टच स्क्रीन, ठीक है। अच्छा अच्छा, ये ऑप्टिकल पॉइंटिंग डिवाइस है। ऑप्टिकल पॉइंटिंग डिवाइस क्या डिवाइस होता है? जो ऑप्टिकल, जो लाइट इनपुट ले ले, जो लाइट को इस्तेमाल करे, जिसकी वजह, लाइट की वजह से ये काम करे। अच्छा, लाइट पेन तो लाइट की वजह से काम करेगा ही। किसने इन्वेंट किया? बेन गुरले ने, बेन गुरले ने। और ये लाइट पेन याद रखना मॉनिटर को बनाता है टच स्क्रीन, जो कि मॉनिटर टच स्क्रीन नहीं होता। अब सर कैसे होता है ये मॉनिटर को ये कैसे बनाता है टच स्क्रीन? ये मॉनिटर, इस मॉनिटर के ऊपर लाइट चढ़ती है ना, कुछ लिखा हुआ चढ़ता है तो लाइट होती है ना, इसी लाइट को ये लाइट पेन सेंस करता है, पढ़ता है, देखता है, समझता है, फिर ये, फिर ये इमिट करता है पल्सेस, पल्सेस छोड़ता है ये लाइट पेन। और ये काम सारा कुछ करता है फोटो सेल से, क्योंकि लाइट पेन के अंदर फोटो सेल, अगर ये सवाल आए ऐसा क्या होता है लाइट पेन के अंदर जो ये सारा काम हो रहा है, मेन इसके अंदर होता है फोटो सेल, ठीक है। अच्छा, मॉनिटर को सेंस करके, मॉनिटर की लाइट को सेंस करते करके ये एक पल्स भेजता है, एक वेव भेजता है, एक एनर्जी भेजता है, एक पल्स भेजता है। और पल्स जब भेजता है तो टच स्क्रीन, और तो ये स्क्रीन बन जाता है टच स्क्रीन। स्क्रीन पे पल्स जब पड़ती है वो पल्स बन जाती है टच स्क्रीन। पल्स किससे निकलती है? लाइट पेन से। लाइट पेन में सारी सब, सबसे ज्यादा खास बात, खास, खास चीज क्या है? उसमें फोटो सेल है।
अच्छा, लाइट पेन मॉनिटर की किसको सेंस करता है? मॉनिटर की लाइट को सेंस करता है। मॉनिटर की लाइट को सेंस करके लाइट पेन पल्सेस को इमिट करता है। उसी पल्सेस को इमिट करके जब वो टच स्क्रीन पे, जब वो स्क्रीन पे पड़ते हैं तो वो टच स्क्रीन बन जाता है। ठीक है, सवाल पूछूं, सवाल पूछूं, किसने इन्वेंट किया? बेन गुरले ने। ये क्या है? Optical pointing device. अच्छा, मॉनिटर की लाइट को सेंस करके ये छोड़ता है यहां से पल्सेस, उसकी वजह से मॉनिटर क्या बन जाता है? आपको लिखना है टच स्क्रीन। लाइट पेन में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? Photo cell. Light pen किसके लिए इस्तेमाल होता है? ड्राइंग्स, ग्राफिक्स या मेन्यू सिलेक्शन। मेन्यू को आप सिलेक्ट करो ग्राफिक्स के लिए, और ड्राइंग वाइंग शक्ल वकल बनानी है तो सबके लिए इस्तेमाल होता है ये। अब टच स्क्रीन आप सबको पता है, आपके मोबाइल में है ये टच स्क्रीन, है ना? उसको आप, उसको याद रखना, याद रखना, याद रखना। टच स्क्रीन को आप फिंगर से भी टच करते हो, उसको आप स्टाइलस से भी टच कर सकते हो। स्टाइलस अभी आपको पता चलेगा, ये जो स्क्रीन टच स्क्रीन नहीं है उसको टच स्क्रीन नहीं बनाता इसकी तरह जो हमने लाइट पेन ऊपर पड़ा उसकी तरह ये नहीं होता, लेकिन ये भी पेन ही होता है। फर्क क्या है बता दूंगा। टच स्क्रीन क्या है? फिंगर लाओ या स्टाइलस लाओ। स्टाइलस एक पेन होता है, ये है स्टाइलस आपके सामने। इसकी वजह से भी आप टच स्क्रीन पे काम कर सकते हो। फिर से बोलूंगा, इसकी वजह से आप टच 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 स्क्रीन पे काम कर सकते हो, ये याद रखना, ठीक है। अच्छा, टच स्क्रीन क्या है भाई? फिंगर और स्टाइलस से आप काम करोगे इसके ऊपर। हाँ, टच स्क्रीन इनपुट भी है, आउटपुट भी है, याद रखना। क्यों? क्योंकि आप स्क्रीन के ऊपर टच करते हो तो इनपुट दिया और वहां पे ये चढ़ा ना, देखो मेरे सामने भी स्क्रीन है, मैं लिखूंगा हाथ से, ये लिखा मैंने, जो ये टच किया यहां से ये इनपुट है, जो ये सी वहां से आया स्क्रीन पे ये आउटपुट है। तो टच स्क्रीन इनपुट भी है आउटपुट भी है, क्योंकि यहां से कुछ करते हो आप और आपको स्क्रीन पे चढ़ता है, एक्शन भी करते हो, रिएक्शन भी होता है। और इसको इन्वेंट किसने किया? ई ए जॉनसन। ये ज्यादातर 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 टच स्क्रीन ज्यादातर इंफ्रारेड बीम्स पे काम करता है, इंफ्रारेड वेव्स पे ये काम करता है। और ये कहां इस्तेमाल होता है ये बताने की क्या ज़रूरत, वैसे एटीएम में भी होता है, कुछ टच स्क्रीन्स मोबाइल्स में भी होते हैं, सुपर मार्केट्स में जब आप जाते हो शॉपिंग करने बड़े बड़े मॉल्स में, वहां पे भी होता है ऐसे टच स्क्रीन्स वाले कंप्यूटर, जो कि ज़्यादातर बिजनेस के लिए ही इस्तेमाल होते हैं सिर्फ। अच्छा, स्टाइलस, स्टाइलस लाइट पेन की तरह खुद से कुछ काम नहीं कर रहा, ये तो बस टच स्क्रीन पे टच दे रहा है। देखो स्टाइलस भी पेन है लाइट पेन की तरह, मगर ये टच स्क्रीन पे ही इस्तेमाल किया जाता है। ये बस आप उंगली के बदले अगर आप पेन से करते हो उसी को बोलते हैं टच स्क्रीन। ये क्या, इससे, इससे उंगली से क्या होगा जो इससे होगा, इससे ज्यादा एक्यूरेसी होती है, इससे ज्यादा बेहतर ड्राइंग बन सकती है, टच स्क्रीन आप अच्छी तरह कर सकते हो, इससे ज्यादातर या ज्यादा अच्छी तरह आप लिख सकते हो, कुछ भी टाइपिंग कुछ लिख सकते हो। जैसे मैं अगर ऐसे ऐसे लिखूं तो इस, इस, इस स्टाइलस से आप बहुत बेहतर तरीके से लिख सकते हो, ये फर्क है, नहीं तो आप उंगली से भी काम चला सकते हो।
इसमें ऐसा क्या होता है, इसमें कंडक्टर होता है जो कि आपकी उंगली को जो या आपके हाथ को, आपके हाथ की इंफॉर्मेशन को लेता है बराबर किस पे, स्क्रीन पे कंडक्टर होता है। या तो इसमें कंडक्टर अगर ना हो तो स्क्रीन सेंसिटिव मटेरियल होता है, नीचे निब में लगा होता है स्क्रीन सेंसिटिव मटेरियल, जो कि जैसे आप उंगली में से टच कर सकते हो वैसे आप वो भी करता है। किसने इन्वेंट किया? योक्यो होरे ने और टॉम डिमोंड, डायमंड नहीं डिमोंड, टॉम डिमोंड ने और योक्यो होरे ने। सर इतने सारे नाम इन्वेंटर कैसे याद रखे? टेंशन क्यों ले रहे हो, अभी आप पढ़ रहे हो, आपको हम ट्रिक्स देंगे कैसे याद रखेंगे, नाम याद रखने के ट्रिक्स देंगे। नहीं रखना चाहते हो अभी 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 से कोई नाम नहीं याद रखेगा, बस एग्जाम से पहले हम आपको ट्रिक्स देंगे ये चीज़ें रख-, याद रखने के लिए, डेट याद रखने के लिए, ये चीज़ें याद रखने के लिए। अभी आप लिख लो अगर आप नोटबुक बना रहे हो, लेकिन नाम याद मत रखो अभी, अभी से नाम याद मत रखो, कोई मजबूरी नहीं। एग्जाम से पहले हम आपके साथ हैं, हम आपको बताएंगे कैसे करना है। टच पैड या track ball, track pad sorry, ये तो आपके सामने आपके लैपटॉप होगा जिस पे आप टच टच करते हो लैपटॉप के, तो ये लैपटॉप के ऊपर ये टच पैड या ट्रैक पैड होता है, दोनों नाम हैं ये। और ये पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट के अंदर भी काम किया जाता है, उसमें भी इस्तेमाल होता है, या हैंड हेल्ड पीसी जिसको बोलते हैं। देखो पीडीए पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, ये भी मोबाइल की तरह ही होता है, लेकिन ये पुराने जमाने में इस्तेमाल होता था, इसको बोलते थे पीसी है ये, मगर हैंड हेल्ड, छोटा पीसी, छोटा पीसी, ये मोबाइल की तरह ही दिखेगा आपको, लेकिन वहां पे छोटा टच पैड भी आपको मिलेगा, तो थोड़ा सा पीसी लगता है ना, इसीलिए हैंड हेल्ड या छोटा पीसी, ठीक है ना, छोटा पीसी। अब यहां समझ आया, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट मोबाइल की तरह तो होता है, लेकिन वो पीसी की फंक्शंस भी होती हैं उसमें, जैसे कि टच पैड पीसी में होता है ना, तो टच पैड आपको वहां पे भी अक्सर मिलेगा, और कुछ चीजें पीसी पीसी के साथ रिजेंबल हो जाएंगी उससे। पर्सनल कंप्यूटर भाई, पीसी पीसी पर्सनल कंप्यूटर। किसने किसने किसने, क्या हुआ इसको भाई, ये क्या हो रहा है, हाँ, किसने इन्वेंट किया टच पैड को? जॉर्ज जरफीड, जॉर्ज जरफीड। अब है डिजिटाइजर। सर डिजिटाइजर भी तो हम देखते हैं पेन है, नहीं भाई, डिजिटाइजर ये पेन भी है या स्टाइलस, और ये पैड भी है, दोनों के दोनों अगर है तो डिजिटाइजर है। कौन सा पैड? एक तो पैड है नीचे, स्क्रीन नहीं, स्क्रीन नहीं होता भाई, ये, ये स्क्रीन नहीं होता, ये इस जैसा होता है, ये इस जैसा होता है, ये, ये थोड़ी स्क्रीन है, इस जैसा होता है, ये पैड जैसा। तो पैड है नीचे, उसके ऊपर स्टाइलस पेन है या पेन है, स्टाइलस प्लस पैड दोनों के दोनों बनाते हैं डिजिटाइजर। डिजिटाइजर के और भी कुछ नाम है, अगर आएगा सवाल डिजिटाइजर के और क्या नाम है, graphics tablet, drawing pad, digital pen tablet, digital art board, ये आपको याद रखना है।
और सेम टू सेम फंक्शन भाई, ये भी काम करेगा, ड्राइंग के लिए इस्तेमाल होता है, टीचिंग के लिए ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है डिजिटल पैड। डिजिटाइजर अक्सर टीचर्स इस्तेमाल करते हैं। वो क्या करते हैं, देखो पैड और स्टाइलस है, ये पैड और स्टाइलस है, इस पे लिखा कुछ भी वो कंप्यूटर स्क्रीन या लैपटॉप के स्क्रीन पे चढ़ता है। देखो लैपटॉप के स्क्रीन पे चढ़ता है, हम कुछ दे रहे हैं तो ये इनपुट DEVICES है। अरे भाई इनपुट DEVICES कैसे हैं ये पता हो ना आपको, ये तो पता होगा आपको, माउस तो पता चला। ट्रैक बॉल कैसे, यहां से आप पॉइंटर को घुमा रहे हो, यहां से कुछ दे रहे हो। जॉयस्टिक कैसे, यहीं से कुछ कर रहे हो तब जाके स्क्रीन पे आप आउटपुट डिवाइस पे आप गेम्स खेलते हो, ठीक है ना, स्क्रीन पे आप गेम्स खेलते हो। लाइट पेन कैसे, यहीं से कुछ काम करते हो तब जाके स्क्रीन पे आउटपुट चलता है, यहीं से कुछ काम करते हो तो इनपुट, यहीं से आप गेम खेलते हो तो इनपुट, यहीं से आप, यहीं से आप कर्सर को घुमा रहे हो तो इनपुट, स्क्रीन पे रिएक्शन होता है आउटपुट। टच स्क्रीन, यहीं से आप कुछ काम कर रहे हो तो इनपुट, हाँ टच स्क्रीन पे ही चढ़ता है कुछ ना कुछ तो आउटपुट भी बोला था मैंने, इनपुट आउटपुट। स्टाइलस, यहीं से आप लिख रहे हो तो stylus input. Sir stylus output क्यों नहीं? अरे भाई स्टाइलस तो खुद आउटपुट नहीं है, स्क्रीन आउटपुट भी है इनपुट भी है। स्टाइलस पे थोड़ी आप कुछ देखो, जहां पे भी स्क्रीन हो ना वो आउटपुट है और वहां पे आप इनपुट भी काम कर सकते हो अगर आप वो फिंगर टच होगा, कोई बात नहीं, आपको सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। अच्छा टच पैड यहीं से कोई काम इनपुट, डिजिटाइजर यहां से कुछ हम लिखते हैं, यहां से कुछ हम लिखते हैं दोनों पे तो कंप्यूटर स्क्रीन पे चढ़ता है इनपुट। ज़्यादातर टीचिंग और ड्राइंग में इस्तेमाल होता है। Interactive white board I W B भी बोलते हैं, स्मार्ट बोर्ड भी बोलते हैं इसको, याद रखना स्मार्ट बोर्ड भी इसको बोलते हैं। इस पे आप पढ़ा सकते हो, छोटे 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 बच्चे पढ़ा रहे हैं अभी, इस पे आप पढ़ा सकते हो। आपने देखा होगा ये आप ये फिंगर टच होता है, टच स्क्रीन की तरह होता है, ये बहुत बड़ा टच स्क्रीन होता है। और जहां पे टच स्क्रीन वहां पे input output device, interactive white board भी इनपुट आउटपुट डिवाइस है। टीचिंग और ट्रेनिंग रूम्स के लिए ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है। डेविड मार्टिन और नैन्सी नोल्टन, डेविड मार्टिन और नैन्सी नोल्टन, ये दोनों ने इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड को इन्वेंट किया। उसके बाद है आई ट्रैकर, इसको बोलते हैं गेज इंटरैक्शन भी। सवाल आएगा आई ट्रैकर का दूसरा नाम बताइए, तो आपको लिख लेना है गेज इंटरैक्शन भी या गेज इंटरैक्टर भी। ओके, अब ये आई ट्रैकर क्या करता है, बहुत ज़बरदस्त है ये भाई। हाथ लगाने से, पैर लगाने से, ना हाथ लगाना ना कुछ लगाना, कंप्यूटर को आंखों से चलाना, कंप्यूटर आंखों से जादू कर लेना, उसी को बोलते हैं आई ट्रैकर। जादू कर लेना मतलब चलाना कंप्यूटर।
आई ट्रैकर मतलब ह्यूमन कंप्यूटर इंटरैक्शन ये बताता है, विदाउट टच, टच करने के बगैर ही ह्यूमन कंप्यूटर इंटरैक्शन, यहां पे लिखना without touch, without touching human computer interaction eye tracker करता है। विदाउट टच लिखना बहुत जरूरी है ये, क्योंकि बाकी चीजें आप टच करते हो, ये आप बिल्कुल भी टच नहीं करते। और याद रखना लाइट पेन भी ऊपर आप टच नहीं करते, ये, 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 ये भी याद रखना, लाइट पेन भी आप ऊपर टच नहीं करते। यहां पे तो दिखाया टच, लेकिन आप उसको थोड़ा दूर से ही रख सकते हो, तो वहां से भी आप सिग्नल, सिग्नल, सिग्नल पल्सेस जाके इसको रिएक्शन कर सकती है। अच्छा, अच्छा, ये तो मैंने आपको बताया, ये दो चीजें याद रखना, दूर से कर सकते हो आप। अच्छा, अब ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन है ये विदाउट टच, आई मूवमेंट या गेज। गेज मतलब आप किसी चीज को देखना, देखना, आप अगर देख रहे हो या आई मूवमेंट कर रहे हो उसी से आप इनपुट कर सकते हो। देखो आपने यहां देखा तो इनपुट हुआ, आपने यहां थोड़े देर तक गेज किया, देख लिया तो ये इनपुट हो जाएगा। आपने यहां थोड़े टाइम के लिए गेज किया तो ये एंटर हो जाएगा। तो आप ये भी, ये भी पॉइंटिंग डिवाइस है। क्यों? क्योंकि आप पॉइंट कर रहे हो डायरेक्ट स्क्रीन पे। सारे के सारे जब हमने अब तक पढ़े पॉइंटिंग devices थे, अब हमको पढ़ने हैं नॉन पॉइंटिंग devices. याद रखना आई ट्रैकर का इन्वेंटर कौन? Thomas Buswell. Thomas Buswell eye tracker का इन्वेंटर। कंप्यूटर को देख देख के चलाना, हाथ लगाने से, मतलब हाथ, हाँ, बिना हाथ लगा के। अब है नॉन पॉइंटिंग डिवाइस। पहले मैं टाइम देखूंगा, ओके आधा घंटा हो गया, कोई बात नहीं, दस मिनट है और। देखो नॉन पॉइंटिंग डिवाइस, इनपुट डिवाइस, क्योंकि अभी तो आउटपुट है ही नहीं, अभी तो इनपुट ही है। सबसे पहला बायोमेट्रिक सेंसर। बायो का मतलब होता है लाइफ, मैट्रिक का मतलब होता है मेजर। आप इसमें लाइफ के कैरेक्टर्स को मेजर कर सकते हो, आप इसमें लाइफ पार्ट्स को मेजर कर सकते हो, आप इसमें फिंगरप्रिंट्स को, आइरिस जो आंखों में होता है, वॉइस को, फेस को, उन सबको इसमें आप मेजर कर सकते हो। ये बायोमेट्रिक सेंसर क्या करता है? ये फिजिकल या बिहेवियरल ट्रेट्स को रिकॉग्नाइज करता है। एक बार आपने उंगली प्रेस की तो ये आपका सारा डाटा लिखेगा, लिखा जाएगा। जब भी आप प्रेस करोगे उंगली से तो आपका सारा डाटा निकलेगा। मतलब कि ये आपको रिकॉग्नाइज करता है, पहचानता है, ये, ये आपके फिजिकल और बिहेवियरल ट्रेट्स को पहचानता है। सर फिजिकल तो पता चलता है, ये बिहेवियरल क्या होता है? वॉइस, वॉइस होता है बिहेवियरल। आपने साइन किया, साइन होता है बिहेवियरल, क्योंकि साइन से भी हो सकता है ये बायोमेट्रिक सेंसर से काम, ठीक है। ओके, आपने कुछ टाइप किया, कोई कोड रखा, वो भी है बिहेवियरल। अच्छा, फिजिकल क्या है? फिंगरप्रिंट को पहचानना, आइरिस जो आंखों में होता है ना आइरिस, उसको पहचानना, फेस को पहचानना, बायोमेट्रिक सेंसर काम करता है, रिकॉग्नाइज करता है ये आपको, क्या ये आप ही हो कि नहीं। जब ये देखता है आप ही हो कि नहीं तो सिक्योरिटी आइडेंटिफिकेशन के लिए यह इस्तेमाल होता है, या एक इंसान की आइडेंटिटी निकालने के लिए ये भी ये इस्तेमाल होता है अगर उसने बायोमेट्रिक सेंसर में कोई डाटा रखा हो।
तो आइडेंटिटी निकालने के लिए इस्तेमाल होता है, सिक्योरिटी आइडेंटिफिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है, बहुत एक्यूरेट होता है ये, कोई दूसरा इसको चला नहीं सकता, ठीक है, कोई दूसरे के बदले इंफॉर्मेशन नहीं आएगी। फॉर एग्जाम्पल आपको ऑफिस एंटर, एंटर करना है तो आप इसी में कर सकते हो। आपको, आपको, आपको रजिस्टर जो होती है ना, रजिस्टर पे लिख लेना अटेंडेंस, आप अटेंडेंस भी इसी से कर सकते हो। आप इसी, इसी से किसी रूम में एंटर कर सकते हो, आप इसी से किसी रूम का दरवाजा खोल सकते हो। बहुत सारी चीजें हैं। देखो यहाँ पे पूरा हाथ दिखा रहा है, यहाँ पे उंगली, ठीक है ना। अच्छा, इसको इन्वेंट किसने किया? अल्फोंसे बर्टेलोन और फ्रांसिस गैल्टोन। अल्फोंसे बर्टेलोन और फ्रांसिस गैल्टोन, इन्होंने इसको इन्वेंट किया। अब है ये नॉन पॉइंटिंग डिवाइस था भाई, ये तो biometric sensor non pointing device ही है। अब आप बोलोगे सर ये तो पॉइंटिंग डिवाइस है, स्क्रीन पे हम कुछ पॉइंट कर रहे हैं। देखो स्क्रीन पे आप कोई चीज सिलेक्ट नहीं कर रहे हो, ये biometric sensor non pointing device इसलिए क्योंकि वॉइस, फेस रिकॉग्निशन, फिंगरप्रिंट को छोड़ो, आपको लगता है आइरिस, तो बायोमेट्रिक को ज्यादातर पॉइंटिंग डिवाइस के अंदर कैटेगराइज नहीं किया जाता है। नॉन पॉइंटिंग डिवाइस में और दूसरा कौन सा है, मतलब ट्वेल्थ नंबर पे कौन सा है? स्कैनर। इसको इन्वेंट किसने किया? रुजेल क्रिश ने। रुजेल क्रिश ने। ये रुजेल क्रिश ने स्कैनर को इन्वेंट तो किया। स्कैनर भी ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है। देखो ऑप्टिकल इनपुट devices और भी बहुत सारे हैं, मैं आपको लास्ट में ये बता दूंगा ऑप्टिकल इनपुट devices कौन-कौन से हैं। जो लाइट को लेते हैं एज सोर्स ऑफ इनपुट, उसको बोलते हैं ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस, जो लाइट का इस्तेमाल करते हैं। स्कैनर है, ओसीआर भी है, एमआईसीआर भी है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन याद रखना, रीडर नहीं रिकॉग्निशन याद रखना, मैंने गलती से बोला था इससे पहले रीडर, ठीक है ना। ओसीआर, एमआईसीआर, ओएमआर, बारकोड रीडर, वो सारे के सारे, वो सारे के सारे ऑप्टिकल है। मैं लास्ट पे बता दूंगा ऑप्टिकल कौन कौन सा है, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। स्कैनर ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है, मतलब लाइट को इस्तेमाल करता है ये। देखो भाई क्या करता है ये, आपके हाथ में <clears throat> आपके हाथ में कोई पेपर है, हार्ड कॉपी है, उसको आप जब स्कैनर में डालते हो तो वहां पे पता है आउटपुट क्या निकलता है? डिजिटल सॉफ्ट कॉपी निकलती है, डिजिटल कॉपी निकलती है। और वो डिजिटल कॉपी स्क्रीन पे चढ़ता है, आपके मोबाइल में सेव करके, लैपटॉप में सेव करके, जहां पे सेव करोगे स्क्रीन में आएगा आपको, सॉफ्ट कॉपी बनेगी। सॉफ्ट कॉपी होती है जो मोबाइल लैपटॉप में कॉपी होती है, हार्ड कॉपी होती है जो पेपर फॉर्म में या पेपर फॉर्म में कॉपी होगी। इसके अंदर पेपर डाला, वो पेपर पे जो भी लिखा है वो कॉपी बनेगी सॉफ्ट कॉपी। तो हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी कौन बनाता है? स्कैनर। स्कैनर के तीन टाइप हैं, एक है flat bed hand held drum, फ्लैट बेड, क्यों फ्लैट है नीचे, फ्लैट सरफेस, फ्लैट सरफेस, और ये लार्ज होता है, बड़ा होता है। उसके बाद हैंड हेल्ड, हैंड हेल्ड ऐसा होता है, इसको आप एक्चुअली ना किसी पेज के ऊपर घुमाते हो तो ये उस पेज को, उस पेपर को स्कैन करके फोटो उठाता है, डिजिटल फॉर्मेट में लगाता है। जैसे आपका कैम स्कैनर होगा, अगर आपके पास एप्लीकेशन ये होगी, अगर होगी तो ये बस कॉपी के ऊपर आप घुमाइए घुमाइए घुमाइए, ये कॉपी का फोटो, ये पेपर हार्ड कॉपी का सॉफ्ट कॉपी बनाएगा, डिजिटल फोटो, फोटो उठाएगा, फोटो होता है ना डिजिटल फॉर्मेट, ओके। अच्छा, स्क्रीन, स्क्रीन पे जो चढ़ता है वो फोटो ही होता है ना उसके अंदर। अच्छा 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 अच्छा। हैंड हेल्ड छोटा है और चीप है। ड्रम, ड्रम की शक्ल में ये होता है और इसके अंदर ये रोलिंग ड्रम होता है, रोलिंग ड्रम होता है। ये रोलिंग ड्रम ही आपको, इसी की वजह से आपको मिलता है, आपको मिलता है मतलब आपको हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी मिलता है। अब ये जो स्कैनर है, रोलिंग ड्रम जो है स्कैनर है, ये इस तरह होता है। अब ये भी बड़ा होता है, याद रखना, यहाँ पे आप लिखना ये बहुत बड़ा होता है, दूसरे नंबर पे ये होता है, तीसरे नंबर पे ये होता है। ये लार्ज होता है, यहाँ पे वेरी लार्ज आप डालिएगा, यहाँ पे आप वेरी लार्ज डालिएगा। कुछ जगहों पे लिखा है कि फ्लैट बेड सरफेस लार्ज होता है, मैक्सिमम लिखा है कि यहाँ पे लार्ज होता है। वैसे सवाल इन दोनों में कभी नहीं आएगा, हाँ हाँ हाँ, उन दोनों और इसके रिलेटेड आएगा कौन सा छोटा है और कौन सा बड़ा है। इन दोनों में क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अब फ्लैट बेड ऐसे ऐसे बन रहे हैं जो कि ड्रम से बड़े हो, इसीलिए मैंने एक्चुअली दोनों जगह लार्ज लार्ज डाला, लेकिन यहां पे वेरी लार्ज आप डालना क्योंकि ज्यादातर ड्रम रोल। अगर सवाल आए, वैसे तो ऐसा सवाल आना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, अगर अब आए, इनमें से सबसे बड़ा कौन है? ये, दूसरे नंबर पे ये, तीसरे नंबर पे ये। ऐसा सवाल बिल्कुल नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि फ्लैट सरफेसेस कुछ ऐसे निकल रहे हैं जो कि और ज्यादा बड़े हो रहे हैं। ऐसा सवाल नहीं, हाँ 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 हाँ, ऐसा सवाल पूछ सकते हैं और टेंशन नहीं है इसमें। क्या ड्रम रोलर में और इसमें कौन सा बड़ा होता है? पता है ये बड़ा होता है। इसमें और हैंड हेल्ड में कौन सा छोटा होता है? पता है हैंड हेल्ड छोटा होता है, ये तो छोटा ही होता है। देखो कितना छोटा लगता है ये हैंड हेल्ड, खुद से पता चलेगा आपको, हाथ में आप लेके जा सकते हो आप बस। उसके बाद है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन या माइक भी इसको बोलते हैं, एम आई सी। क्या करता है ये माइक्रोफोन? आप हेलो बोलते हो इसमें, माइक में, माइक्रोफोन में, तो वो आपकी साउंड एनर्जी जो है, आपकी साउंड एनर्जी इलेक्ट्रिकल पल्सेस में चेंज हो जाती है और यही इलेक्ट्रिकल पल्सेस आगे जाके डिजिटल साउंड बनती है या डिजिटल ऑडियो इसको बोलते हैं। अब देखो साउंड को ये माइक्रोफोन एक, एक ट्रांसड्यूसर है। ट्रांसड्यूसर मतलब जो एक एनर्जी को दूसरे एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है, ट्रांसफॉर्म करता है, ट्रांसड्यूसर है ये। साउंड को ये ट्रांसफॉर्म करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में। वो वही इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स आके जाके, आगे जाके डिजिटाइज्ड साउंड या डिजिटल ऑडियो बनाते हैं। डिजिटाइज्ड साउंड और डिजिटल ऑडियो बनता है माइक्रोफोन की वजह से।
साउंड एनर्जी को कन्वर्ट करना डिजिटल साउंड में वो कौन करता है? माइक्रोफोन। ऐसे सवाल आ सकते हैं। माइक्रोफोन ट्रांसड्यूसर है जो कि साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल पल्सेस में कन्वर्ट करता है, साउंड को डिजिटल साउंड में कन्वर्ट करता है, साउंड को डिजिटल ऑडियो में कन्वर्ट करता है। ऐसे सवाल आ सकते हैं। कौन है इसका इन्वेंटर? इमाइल। अच्छा, इसका इन्वेंटर मैंने ऊपर बोला था, हाँ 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 बोला था, बोला था। अब इसका इन्वेंटर कौन है? Emil Berliner, Emil, Emil Berliner. Okay, उसके बाद, उसके बाद तो नहीं, इतना ही आज, क्योंकि लेक्चर हुआ होगा बहुत बड़ा, बहुत बड़ा लेक्चर हुआ है, इतना ही पढ़ेंगे आज। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में सारे आउटपुट DEVICES और कुछ इनपुट DEVICES रहे ना, चार, तीन चार इनपुट DEVICES रहे होंगे, चार पांच इनपुट DEVICES रहे होंगे, वो चार पांच इनपुट DEVICES हम पढ़ेंगे और सारे के सारे आउटपुट DEVICES भी हम नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा, इनपुट DEVICES कुछ रहे हैं क्योंकि आउटपुट DEVICES ज़्यादा नहीं है, कम ही है, तो ये सारा खत्म करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। Okay, bye.